नमस्कार, इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊँगी भगवान विश्वकर्मा जी की पूजा किस तरह से की जाती है और इस दिन क्या क्या होता है और इस पूजा में कौन कौन सी चीज़ें करनी चाहिए और किस तरह से पूजा करनी चाहिए। तो और इसके साथ ही ये पूजा कितना महत्वपूर्ण रखता है। तो पहले मैं बता दूँ, ये पूजा जो होती है विश्वकर्मा जी की पूजा, ये बहुत ही धूमधाम से मनाई जाती है भारत में। भारत में मेरे हिसाब से हर जगह मनाई जाती है और जितने भी लोग हैं घर के सदस्य, वो सभी लोग इस पूजा में भाग लेते हैं। बच्चे हों, बूढ़े हों, जितने भी लोग हैं सब पूजा में भाग लेते हैं। और इस दिन जितने भी वाहन होते हैं, चाहे वह बच्चों के हो या बड़ों के हो, उन सारी चीज़ों की धो अच्छी सी सफाई करके पूजा की जाती है। जैसे bike, cycle, car, truck, bus, जितनी भी चीज़ें होती हैं इन सारी चीज़ों की पूजा की जाती है। साथ ही जिस चीज़ों से आपके घर में धन की प्राप्ति होती है, जैसे कि अगर आपके घर में दुकान है, जिस वजह दुकान की वजह से आपका घर चलता है, तो इस दिन उस दुकान की भी पूजा की जाती है। पर सबसे पहले इस दिन भगवान विश्वकर्मा जी की पूजा की जाती है, उसके बाद इन सारे वाहनों की पूजा की जाती है। तो इसकी मूर्तियाँ भी लाई जाती हैं, बहुत सारे जगहों में मूर्ति भी लगाई जाती है और इसे जैसे गणेश चतुर्थी, दुर्गा पूजा जैसे मनाया जाता है, वैसे ही इसका भी फेस्टिवल मनाया जाता है एक दिन के लिए। तो ये इस तरह का पूजा है और ये भारत में बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है और इसकी बहुत ही मान्यता होती है। और ये सिर्फ हिंदू धर्म में ही नहीं मनाया जाता है, मतलब हिंदू धर्म के लोग ही नहीं, दूसरे धर्म के लोग भी मनाते हैं इस पूजा को, जैसे क्रिश्चियन वगैरह भी मनाते हैं इस त्यौहार को अच्छी तरह से। तो इस दिन जितने भी घर के सामान होते हैं, जैसे कि जिससे जैसे वाहन वगैरह, उसकी सुबह उठ कर के अच्छे तरह से साफ़ सफाई की जाती है। उसके बाद उसे घर में भगवान विश्वकर्मा जी की पूजा होती है, उसके बाद इन वाहनों की भी पूजा की जाती है। और आप देख सकते हो इस पूजा में जो बाइक वगैरह की पूजा हो रही है पूजा हो रही है, उसमें बच्चे भी बच्चे ही कर रहे हैं अधिक पूजा। और तो इस तरह से बच्चे किस तरह से पूजा करते हैं वो आपको दिखाने के लिए ये वीडियो बनाया गया है। और अगर आपके घर में बच्चे हैं तो ये वीडियो ज़रूर दिखाया गया अपने बच्चों को, क्योंकि उनको भी मालूम होना चाहिए कि किस तरह से बच्चे भी पूजा करते हैं। क्योंकि आजकल के बच्चे जो होते हैं वो बहुत ही कम पूजा पाठ पे ध्यान देते हैं। अगर घर में कहीं पे आपने देखा होगा कि अधिकतर मैंने देखा है किसी के घर में पूजा होती है तो जो बच्चे होते हैं, छोटे हों या बड़े, वो अलग से बैठ जाते हैं और मोबाइल लेके गेम वगैरह खेलने लगते हैं और जो माता पिता होते हैं वो पूजा में बैठ के पूजा कर रहे होते हैं। तो ऐसा अच्छा नहीं लगता है या फिर यूँ कहें कि ये सब, ये जो रीति चली है, ये बहुत ही गलत रीति चली है। इस तरह की रिवाज़ें बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अगर घर में पूजा हो रही है तो बच्चे या बुज़ुर्ग हो, बड़े हो, सबको एक साथ पूजा में बैठ के पूजा करनी चाहिए। ना कि मोबाइल में एक तरफ़ बच्चे रहें और घर के माता पिता ही सिर्फ़ पूजा में ध्यान दें। तो इस तरह से ये एक भगवान का अपमान होता है तो इस तरह से बिल्कुल भी ना करें। अगर आपके घर में पूजा होती है तो बच्चों को भी उसमें शामिल करें और साथ में पूजा करें। तो देख सकते हैं छोटे छोटे बच्चे किस तरह से पूजा करें। हमारे घर में इसी तरह से बच्चे भी पूजा करते हैं। आशा करती हूँ मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। ऐसी और वीडियो के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।